आपने ऐसा कई बार देखा होगा कि आपके पास किसी नंबर से कॉल आते हैं जिसका नंबर आपने सेव नहीं किया, बट उसके साथ ही उस नंबर का जो यूज़र है उसका नाम भी शो करता है। जी हाँ, इसलिए होता है क्योंकि आपके फ़ोन पे Truecaller नामक एक पॉपुलर एप्लीकेशन डाउनलोड होता है। यह एप्लीकेशन का यूनिक फंक्शन यही है कि ये आपके फ़ोन पे आने वाले अननोन नंबर को भी आपकी पहचान करा के दे देता है। इसी कार्य के चलते यह एप्लीकेशन काफ़ी पॉपुलर है। इसकी पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हो कि कंपनी दावा करती है कि लगभग 6 मिलियन से अधिक बार इसको डाउनलोड कर लिया गया है। कंपनी पॉपुलर होने के साथ साथ कंपनी में कुछ सिक्योरिटी और privacy को लेकर भी कई बार सवाल उठते हैं। इस वजह से यहाँ कई देशों में इस पर केसेस भी लगे हुए हैं या फिर कई देशों में आप यह कह सकते हैं यह बैन है। तो चलिए जानते हैं Truecaller की शुरुआत कहाँ से हुई और इसकी कहानी क्या है। तो Truecaller की कहानी की शुरुआत होती है सन 2009 से, जब नामी और आनंद ममीदी नामक दो एंटरप्रेन्योर के दिमाग में एक ख्याल आया कि एक ऐसा फ़ोन डायरेक्टरी बनाया जाए जो अननोन नंबर को भी आइडेंटिफाई करके यूज़र को प्रोवाइड कर सके। Truecaller के इसी यूनिक फीचर और कार्यशैली के चलते यहाँ बहुत ही जल्दी लोकप्रिय हो गया और इसके डाउनलोड के नंबर को देखते ही यहाँ जल्द ही एक बड़ी कंपनी के द्वारा एक्वायर कर लिया गया। और आगे चल के अक्टूबर 2021 में कंपनी ने स्टॉकहोम शहर में अपना आईपीओ लॉन्च किया, that is initial public offering. और इस आईपीओ के दौरान कंपनी ने टोटल आउट राउंड सीरीज फंडिंग से लगभग निन्यानवे मिलियन डॉलर की फंडिंग रेस की। कंपनी का हेडक्वार्टर स्टॉकहोम में है और इसके मैक्सिमम एम्प्लॉयज़ जो है इंडियन है। Truecaller ने दावा किया कि मार्च 2021 तक इनके डाउनलोडेड के नंबर जो है 580 मिलियन से भी अधिक हो चुके हैं और इनमें से एक तिहाई से अधिक डाउनलोड केवल भारतीय यूज़र ही है। Truecaller एक तिहाई से अधिक डाउनलोड भारत से होते हैं और कंपनी के पास लगभग 6 मिलियन यूनिक नंबर सेव है इनके सर्वर पे। तो चलिए बात कर लेते हैं अब Truecaller के डेटा सिक्योरिटी और उनके आरओ के बारे में। इसकी शुरुआत होती है सबसे पहले नाइजीरिया की एक टेक कंपनी जिसका नाम है टेक केबल। इसमें एक यूज़र ने Truecaller के संबंध में एक बात नोट की या आइडेंटिफाई की। जैसे ही आप Truecaller एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हो तो ये आपको तरह तरह के एक्सेस मांगता है, जैसे कि आपका फ़ोन का एक्सेस, मेल का एक्सेस, लोकेशन का एक्सेस। यदि आप इस फंक्शन को यूज़ करना चाहते हो तो आपको इस तरह का एक्सेस देना ही पड़ेगा। और जैसे ही आप इसका एक्सेस Truecaller को देते हो, Truecaller आपके फ़ोन नंबर पे जितने भी नंबर रजिस्टर्ड होते हैं उन सबको अपने डेटा पे सेव कर लेता है। यदि आपने किसी का नंबर सेव किया है, चाहे आपके दोस्त हो या भाई बंधु का हो, किसी का भी नंबर हो, आपने Truecaller app इंस्टॉल किया है बट सामने वाले ने भी इंस्टॉल नहीं किया है, उसके बाद भी उस यूज़र का जिसने Truecaller एप्लिकेशन इंस्टॉल नहीं किया, उनकी कंसेंट या परमिशन के बगैर उनका नंबर अपने सर्वर में सेव करता है और उसको थर्ड पार्टी कंपनीज़ को या गवर्नमेंट एजेंसीज़ को बेच देती है या सेल कर देती है। इस तरह का आरोप इस पर लगता रहता है। और Truecaller का एल्गोरिदम इस तरह से काम करता है कि आपने किसी भी व्यक्ति का नंबर जिस नाम से सेव किया है, जैसे कोई अपना फ़ोन नंबर को जब Truecaller में अकाउंट बनाता है तो किसी एक, आपने देखा होगा कि अजीब अजीब तरह से अलग अलग प्रकार से अपने नंबर को एक अकाउंट को सेव करता है। जैसे किसी को देखा होगा आपने शहजादा, किंग, यूनिक, और कई लोग अलग अलग तरीके से अपने नाम को सेव करते हैं। कई लोग एटीट्यूड बॉय, कई लोग एंजल प्रिया, या इस तरह के आपने फेक नाम सुने होंगे। या किसी भी व्यक्ति का पर्सन का नाम आपने किसी भी नाम से सेव किया है, जैसे कोई व्यक्ति किसी कंपनी में काम कर रहा है या आपका कलीग है, तो उसके नाम से आपने उसका नाम सेव किया और उसे कंपनी का नाम ही नाम सेव किया, तो जिस तरह से आप उसके नाम को सेव करते हो, या कोई स्पैम कॉल आपको बार बार आता है तो आप उसको स्पैम से सेव करते हो तो ऑलरेडी वो स्पैम के नाम से सेव कर देता है। जिस नाम से आपने उसको सेव किया है वह Truecaller के सर्वर में उसी नाम से सेव हो जाएगा या उसकी विजिबिलिटी ग्लोबली हो जाती है। तो आप समझ सकते हो कि Truecaller आपके डेटा का किस तरह से इस्तेमाल करता है। तो आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि Truecaller जब अपने यूज़र के डेटा का रॉन्ग इस्तेमाल करता है तो गूगल प्ले स्टोर या एप्पल प्ले स्टोर इस पर कोई रोक क्यों नहीं लगाते? तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्ले स्टोर हो, गूगल प्ले स्टोर हो या आईफोन का प्ले स्टोर है, उसने ऑलरेडी Truecaller पे रिस्ट्रिक्शन या रूल लगा के दिया है कि आप किसी भी यूज़र का फ़ोन नंबर या उनका फ़ोन बुक एक्सेस नहीं कर सकते उनके परमिशन के बिना। उसके बाद भी Truecaller उस रूल को फॉलो नहीं करता और यूज़र के फ़ोन नंबर का एक्सेस उनके सहमति के बिना एक्सेस कर लेता है और अपने सर्वर में सेव कर लेता है। इसके बारे में और यहाँ तक कई बार आपने भी देखा होगा कि कुछ फ़ोन पे जहाँ से आप न्यू फ़ोन खरीदते हो तो कुछ फ़ोन पे Truecaller एप्लिकेशन पहले से ही इंस्टॉल होके मिलता है। Truecaller के एक फार्मर एम्प्लॉय ने एक मीडिया हाउस के साथ रिपोर्ट में बताया, जो कि एक क्वालिटी डिपार्टमेंट में वर्क करते थे। उन्होंने ये कहा कि यदि आपका नंबर किसी भी ऐसे यूज़र के पास सेव है जो Truecaller इस्तेमाल करता है, तो उसी समय आप समझ जाइए कि आपका जो है सिक्योरिटी और आपकी privacy का कंप्रोमाइज़ की जा चुकी है आपके परमिशन के बिना, चाहे वह आपका और आपका जो नंबर है ग्लोबली पूरे विश्व के द्वारा देखा जा चुका है। इसी संदर्भ में Truecaller के एक फॉर्मर एम्प्लॉय जो कि Truecaller के क्वालिटी डिपार्टमेंट में वर्क करते थे, उन्होंने एक न्यूज़ एजेंसी को इंटरव्यू देते हुए कहा, यदि आपका फ़ोन नंबर किसी ऐसे व्यक्ति के पास रजिस्टर्ड है जो व्यक्ति आपका दोस्त हो, भाई हो, वो यदि True Caller इस्तेमाल करता है तो आपका privacy उसी समय कॉम्प्रोमाइज़ की जा चुकी है जब उस व्यक्ति ने आपका फ़ोन नंबर सेव किया। आपका फ़ोन नंबर, आपका प्रोफेशनल डिटेल जो व्यक्ति ने आपका जिस नाम से सेव किया है, वो आपका privacy जो है, आपका प्रोफेशनल आइडेंटिटी पूरे विश्व के द्वारा Truecaller के माध्यम से देखा जा चुका है। एक रिपोर्ट की माने तो Truecaller आपकी सारी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करता है, जैसे कि आपका नाम, नंबर, मोबाइल का लोकेशन, ईमेल आईडी और आपकी ब्राउजिंग हिस्ट्री को भी यहाँ ट्रैक करता है और इन सारे डेटा को कलेक्ट करके वहाँ किसी थर्ड पार्टी एजेंसी या कंपनी को सेल कर देती है और उसके बाद आपको पता भी नहीं चलता इन थर्ड पार्टी कंपनीज़ के द्वारा आप एक प्रोडक्ट बन जाते हो और आपको उसी से संबंधित एडवर्टाइजमेंट दिखाया जाता है जिससे उनको बेनिफिट होता है। Truecaller जिस तरह से आपकी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करता है या मान सकते हो और यहाँ इस पर आरोप लगा है कि आपके जो डेटा को प्रोफाइल बना करके या थर्ड पार्टी कंपनीज़ या एज और गवर्नमेंट एजेंसीज़ को यह सेल करती है और उन गवर्नमेंट एजेंसीज़ या थर्ड पार्टी कंपनीज़ के द्वारा आपका डेटा जो है या आपकी प्रोफाइल जो है पॉलिटिकल एंड मार्केटिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल की जाती है। Truecaller के सिक्योरिटी के बारे में भी एक सवाल उठाया जा सकता है, क्योंकि कई बार यहाँ पाया गया है कि Truecaller में कुछ इस तरह के वर्नरेबिलिटीज़ पाए गए हैं जो कि हैकर्स को, उसके यूज़र को, इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने के लिए अलाउ करता है, जिससे वो हैकर इस आपके इंफॉर्मेशन का मिसयूज़ करता है। 2016 में एक रिसर्चर से ग्रुप ने यहाँ पाया कि Truecaller में कुछ इस तरह के वर्नरेबिलिटीज़ हैं जो हैकर्स को अलाउ करते हैं आपके या ईमेल आईडी, नाम और लोकेशन को एक्सेस करने के लिए। इस तरह से Truecaller पे privacy के साथ सिक्योरिटी का भी एक क्वेश्चन खड़ा होता है, जिसके बारे में Truecaller बिल्कुल भी सीरियस नहीं लगा। सिक्योरिटी और privacy को लेकर के ही Truecaller को 2019 में कई देशों में लीगल एक्शन का सामना भी करना पड़ा। इसी संदर्भ में या सिक्योरिटी या डेटा प्रोटेक्शन को लेकर के 2019 में लगभग 160 चाइनीज़ ऐप इंडिया से बैन हो गए, जिसमें टिकटॉक वगैरह भी शामिल थे, क्योंकि उसमें भी इस तरह के वर्नरेबिलिटीज या सिक्योरिटी को लेकर के कंसर्न पाया गया, जिसके चलते इंडियन गवर्नमेंट ने इस तरह के चाइनीज़ ऐप को बंद कर दिया पूरे इंडिया में। 2018 में नाइजीरिया के कंज्यूमर काउंसिलिंग ने Truecaller की आलोचना करते हुए कहा, यदि वह किसी यूज़र के इन्फॉर्मेशन को यूज़ करता है तो Truecaller को उस यूज़र के साथ ट्रांसपेरेंट होना पड़ेगा कि वह अपने कस्टमर या यूज़र का डेटा का किस तरह से इस्तेमाल करता है। और साथ ही ये भी बोला गया कि यदि आप किसी भी यूज़र को बिना पूछे आप उसके कॉन्टैक्ट लिस्ट या फ़ोन लिस्ट को एक्सेस नहीं करेंगे जब तक कि यूज़र की परमिशन ना हो। इसके अलावा Truecaller पे और भी कई तरह के आरोप लगते गए, जैसे Truecaller इस एप्लीकेशन के इस्तेमाल करते दौरान आपका कोई इंपॉर्टेंट फ़ोन नंबर या कोई इंपॉर्टेंट पर्सन का नंबर ऑटोमेटिक ब्लॉक हो जाता है एज अ स्पैम के तौर पे, फिर आप उसको अनब्लॉक नहीं कर सकते। या इसके अलावा और भी बहुत सारे सिक्योरिटी को लेकर के कंसर्न थे।
एक बात और आपको बता दूँ कि True Caller जो है आपके डेटा के, आपका नाम, मोबाइल नंबर या आपके कॉन्टैक्ट के साथ में आपके फ़ोन True Caller पे यह भी आरोप लगा है कि True Caller जो है आपके कॉल ड्यूरेशन को भी रिकॉर्ड करता है या इनफैक्ट आपके कॉल के पैटर्न को या बिहेवियर को भी रिकॉर्ड करके रखता है। उसके जैसे कि आप किस नंबर पे, पर्टिकुलर नंबर पे कितने देर तक और किस समय तक, जैसे कि किस नंबर पे सुबह कितने घंटे बात की हो, दोपहर में कितने घंटे बात करते हो या नाइट में कितने घंटे बात करते हो, ये सब का भी रिकॉर्ड करके रखता है। इनफैक्ट आपने कितने पर्सन का number as a favourite list में या स्पीड डायल के तौर पे भी सेव करके रखा है, इन सब का भी रिकॉर्ड True Caller रखता है। इनफैक्ट आपको जान के यह हैरानी होगी कि True Caller जो है आपके इनबॉक्स या मैसेजेस का भी रिकॉर्ड या उसको भी ट्रैक करके रखता है। इनफैक्ट वो ट्रैक करके रिकॉर्ड नहीं रखता, बल्कि आपके मैसेज के कंटेंट को क्या क्या है, जैसे कि आपने किस पर्सन को या आपने किस, कई बार होता है ना कि आपने अपने किसी दोस्त को मैसेज किया कि हम इतने बजे मिलेंगे, कल दोपहर में इस जगह मिलेंगे, इनफैक्ट वो सारे मैसेज एज इट इज़ आप भेजते हो, उसको भी वहाँ एक्सेस करता है, उसको भी वहाँ पढ़ता है। इसमें हाई रिस्क वाली बात तो यह है कि True Caller जो है आपके ओ टी पीस या बैंकिंग ट्रांजैक्शन को भी ट्रैक करके रखता है। चलिए कहानी सुनाता हूँ। कई बार आपने पाया होगा कि जैसे ही आप किसी बैंक पे ट्रांजैक्शन करते हो तो आपके बैंक के ट्रांजैक्शन का डिटेल आपके फ़ोन पे आता है, इसका भी वो True Caller रिकॉर्ड रखता है। और जैसे ही मंथ एंड आता है और आपके अकाउंट में बैलेंस कम होने लगता है, अचानक से आप पाते हो कि आपके फ़ोन पे या आपके पास लोन के ऑफ़र के लिए बहुत सारे कॉल या मैसेजेस आने लगते हैं। इनफैक्ट True Caller जो है पाँच लाख तक का शॉर्ट टर्म पर्सनल लोन भी देता है कम से कम पेपर वर्क में। और इसकी एक पार्टनर कंपनी भी है जो कि पर्सनल लोन ऑफर करती है। इस कंपनी का नाम है विज डी एम इनोवेशन करके। और इस तरह से True Caller जो है आपके फाइनेंशियल रिकॉर्ड को भी रखता है और आपको लोन ऑफर करते हैं और आप इस तरह से अनवांटेड लोन या कर्जे में आ जाते हो। तो आप समझ सकते हो कि True Caller जो है आपके कितने निजी जानकारी को भी स्टोर करके रखता है और उसके हिसाब से आपका प्रोफाइल भी बना करके रखता है। True Caller के एम्प्लॉय ने बताया कि True Caller में कुछ हाई सिक्योरिटी रिस्क वाले बग भी उपस्थित हैं जो आपके इंटायर डेटा को एक खतरे में डाल सकते हैं या फिर आपके सारे सिक्योरिटीज़ जो फ़ोन पे हैं या आपके जितने भी डेटा आपके फ़ोन पे मौजूद है उन सबके साथ आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। जिसे True Caller जो है एक बग या डेवलपर जो है बनाने के समय इसको इंस्टॉल करके रखते हैं। इसी घटनाक्रम में 2019 में ये देखा गया यूज़र के साथ में कि True Caller ने एक ऑटोमेटिक यूनिफाइड पेमेंट सर्विस यानी कि यूपीआई क्रिएट करके रखा है जो किसी आईसीआईसीआई बैंक के साथ एसोसिएट था। इस न्यूज़ के चलते जैसे ही ये मार्केट में बाहर आए, जितने भी True Caller यूज़र थे उन सब में एक पैनिक या हैकिंग का डर बैठ गया। इसके चलते कंपनी के फाउंडर अलन ममीदी ने एक अपोलॉजी लेटर लिखते हुए अपने जितने भी यूज़र है उन सबको आश्वासन दिलाया कि आप इस चीज़ के लिए निश्चिंत रहिए, Truecaller जो है आपके privacy और सिक्योरिटी का पूरा ध्यान रखता है। यह एक केवल बग था। इस तरह से उन्होंने अपने यूज़र के लिए एक मैसेज डाला। हालांकि Truecaller कुछ भी बोले, लेकिन Truecaller की कुछ प्रैक्टिसेस जो डेटा सिक्योरिटी या privacy को लेकर के सवाल उठाते हैं, यही सब चीज़ों को चलते हुए देखते हुए नाइजीरिया ने Truecaller पे एक रेगुलेशन लगाया और साथ ही उसको डेटा प्रोटेक्शन के लिए ट्रांसपेरेंसी रहने के लिए भी बोला। और इसके अलावा यूरोपियन ने Truecaller को उसको फिर से रीबिल्ड करने के लिए आदेश दिया और साथ ही उन्होंने जनरल डेटा प्रोटेक्शन लॉ भी बनाया। खैर देखा जाए तो इस तरह का कोई भी जनरल प्रोटेक्शन लॉ या डेटा से संबंधित कोई भी नियम या कानून हमारे देश में लागू नहीं होता, इसलिए Truecaller का मेजॉरिटी ऑफ मार्केट एरिया जो है भारत ही है। वहीं यदि हम भारत की बात करें तो भारत में इस तरह का यूज़र का डेटा प्रोटेक्शन या सिक्योरिटी के लिए किसी भी तरह का कोई भी नियम कायदा कानून नहीं है और इस पर कोई भी गवर्नमेंट या एजेंसीज कोई ध्यान नहीं देती है। लेकिन पीछे बीते कुछ समय में 2021 में महाराष्ट्र हाई कोर्ट ने महाराष्ट्र गवर्नमेंट और भारत सरकार को और साथ ही एनपीसीआई जिसका संबंध आपका यूपीआई से ही होता है, इन सबको एक जनहित याचिका का जवाब देते हुए जिसमें दावा था नियमों का उल्लंघन करता है और अपने यूज़र का डेटा जो है शेयर करता है। याचिका दायर करने वाले एडवोकेट ने यह दावा किया कि Truecaller अपने जितने भी यूज़र हैं उन सब यूज़र के इंफॉर्मेशन को, चाहे उनका नाम, नंबर, लोकेशन या उनकी कोई भी प्रोफाइल हो, उन सबको थर्ड पार्टी एजेंसीज या गवर्नमेंट एजेंसीज को साझा करती हैं, जिससे यूज़र का सिक्योरिटी या privacy का उल्लंघन होता है। और ये सारा जो होता है यूज़र का परमिशन के बिना होता है और बाद में सिक्योरिटी या privacy से संबंधित कोई भी इशू आता है तो इन सब का लाइबिलिटीज या जिम्मेदारी एप्लीकेशन जो है खुद यूज़र पे डाल देता है। उस वकील ने यह भी दावा किया कि Truecaller या इससे संबंधित या इसके जैसे जितनी भी कंपनीज है उन सबके भारत में चलने का बड़ा फ़ायदा यह है कि भारत के लोगों को अपने डेटा प्रोटेक्शन, अपने प्राइवेसीज की वैल्यू नहीं पता है और ना ही हमारे देश में किसी भी तरह का ऐसा कोई कानून है या कोई नियम है जो लोगों के privacy या उनके डेटा प्रोटेक्शन के बारे में कोई बात कहती हो। इसी के चलते लोग जो है जाने अनजाने में अपना निजी डेटा या अपने नियर एंड डियर का निजी डेटा जो है इस तरह की कंपनियों के साथ साझा कर देते हैं। जाने और अनजाने में उनके लिए ख़तरा हो जाता है। ख़तरा बोले तो आप सोच रहे होंगे कि किसी के साथ हमारी privacy या थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन शेयर हो गया तो क्या फ़र्क पड़ेगा। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि, कि Truecaller जो है आपका नाम और नंबर यूज़र जो है जिस तरह से सेव करके रखता है उसी तरह से उसको भी सेव करता है। सपोज़ मान के चलो कि कोई आम आदमी है तो कोई दिक्कत नहीं, उनके लिए दिक्कत है, बट कुछ एजेंसीज या कुछ पर्सन जो है वीवीआईपी होते हैं, जैसे कि पुलिस विभाग में काम करने वाले या मिनिस्ट्री में काम करने वाले, कोई नेता, पॉलिटिशियन या देश के कोई इम्पोर्टेंट पर्सन, जो उनका नाम नंबर भी उनके पास सेव है, इनफैक्ट उनका लोकेशन भी सेव है, या कोई मैसेज में बात भी कर रहे हो तो वो भी Truecaller के पास जाती है। तो आप सोच सकते हो कि Truecaller जो है इन सब इन्फॉर्मेशन का या इन सारे डेटा का किस तरह से इस्तेमाल करते हैं और ये सारी जो है इन्फॉर्मेशन कैसे आपके लिए या उस पर्सन के लिए ख़तरा बन सकता है। Truecaller जो है इन सारे डेटास को या आपके जितनी भी कॉन्फिडेंशियल चीज़ें हैं उन सबको अपने सर्वर में अपलोड कर देता है, जो कि पब्लिकली पूरे देश भर के लोगों के लिए अवेलेबल होती है। तो आप समझ सकते हो कि Truecaller जैसे ही आप इंस्टॉल करते हो, आपके फ़ोन, आपका नाम, नंबर कोई भी प्राइवेट या सिक्योर नहीं होता है। अंत में यदि बात करें तो जी हाँ, Truecaller एक महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन या टूल है जिसके माध्यम से आप अननोन नंबर से आने वाले कॉल्स या मैसेज को वेरीफाई या फिर आइडेंटिफाई कर सकते हो। लेकिन आप इस चीज़ से नकार भी नहीं सकते हो कि Truecaller जिस तरह से आपके डेटा का, आपके privacy का जिस तरह से उपयोग करता है और जिस तरह से इसमें सिक्योरिटी और privacy को लेकर के सवाल उठाते हैं, इससे आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। तो Truecaller या से रिलेटेड जितने भी एप्लीकेशन है उन सब का इस्तेमाल आप करते हो तो आप थोड़ा सा समझ जाइए और थोड़ा संभल जाइए, या हो सके तो इस तरह के एप्लीकेशन को इस्तेमाल ना करें। यदि आपके लिए ज़रूरी है तो आप इन सब का एक अल्टरनेटिव ढूंढ लीजिए, या आप चाहो तो उसके जितने भी रिक्वायरमेंट है उतने ही परमिशन दीजिए, उतने को ही एक्सेस कीजिए। अननेसेसरी के बिना सोचे समझे आप उसको अलाउ मत कीजिए। जनरली हम देखते हैं कि हम किसी भी तरह का एप्लीकेशन हम डाउनलोड करते हैं तो उनके privacy या सिक्योरिटी पॉलिसी को हम पढ़ते नहीं हैं और हम अलाउ कर देते हैं। और Truecaller का आपने देखा ही होगा कि Truecaller जो है किस तरह से आपके डेटा का, आपका privacy का इस्तेमाल करता है गवर्नमेंट एजेंसीज या किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन को सेल करने के लिए, जिससे आप उनके लिए केवल मार्केटिंग या बिजनेस के ही पर्पस के लिए इस्तेमाल हो जाते हो। तो और इस तरह की वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन जानने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा, क्योंकि हम समय-समय पर इस तरह से इन्फॉर्मेशन जो आपके डेली जीवन को इफेक्ट करने वाले, उसके बारे में हम ज़रूर एक वीडियो बनाते रहेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा तो शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।